नमस्कार दूस्तों आज की क्लास में हम सिखेंगे डिजिटल पेंटी जिसमें हम सिखेंगे ट्री बनाना तो आईए देखते हैं सबसे पहले हम लोग एक ट्री का लाइन ड्राइंग लेंगे और फिर फिसी स्काय ब्लू करेंगे इसको बेस कलर ये फिर जो ट्री का जो ट्रंक है इसको बेस कलर देंगे थोड़ा से इसको डाक करते हैं है फिर हम डिसाइड करेंगे कि लाइट मुझे मुझे से लाइट फार काम करेंगे उसके आफूजट में डाक टोन पर काम करेंगे तो जो ऑब ब्राउन कोलर युज़कर भी एक ब्राउन करें एक लाइटर अब ही यह यहां पर और को ऑब ब्राउन का ही में है डेकर टॉंगी तो धिरे धिरे इसको और लॉह्ट हरता जाओंगा और लाइट시고 फिर में हाई लाइप में hypocकर के तो तो सिम्पल्स एक हाड ब्रश लेकर कि जिसकी ऑपोसिटी में 50% रख करके इस हुमें यूज़ कर रहा हूँ ब्रश आप कोई भी लो लेकिन हमें ऑपोसिटी और इन सारी चीजों कर ध्यान रखना है अब ध्यान से देखो तो इस आप देखो थोड़ा सा ट्री का लूप धेरीदे वे आने लगा है ऐस कि डेप्थ के लिए में तो थोड़ा सा टाक्टों कर की इसकी साइड में थोड़ा सा लाइटर पार्ट भी देंगे असमें थोड़ा सा डेप्थ लगे और कुछ लाइन के तुरू टेक्शर देने का प्रयाप कर रहा हूं में जब भी हम लोग बनाते हैं तो ध्यान रखना कि बीच में लाइन जो ड्राइंग है कि जो बेस लाइन जो है उसको आप रिवू करके देख सकते हो ताकि हमें पता चले कि हम लोग हमारा काम सही से हो रहा है या नहीं अब हम देखते के लाइन रहे हैं इसके उपर हम लोग क्या करेंगे कि इसका भी जो ट्री है इसकी पत्तिया जब मुझे बनाना है उसके पहले में में अपरे बेस कलर दे दूँगा एक छोटा सा सिंपल सा टेक्शर बर्ष लेकर के अब बेस कलर देना बहुत ज़रूरी है बीच में डाल करने परसां और फिर में इसको इन सारे कलर उसको जैसे ज़िए लाइटर देना है डाल कर देना है तब बेस कलर करके इसको मिक्सर ब्रश में मिक्स कर रहा हूँ तो यहां में मिक्सर ब्रश यूश किया है इसको पॉपरली मिक्स करके कुछ स्पेशल ब्रश मैंने बनाया है जैसे पत्तिय वाले इसको मैं यूश करूँगा इस तरसी यूश करना आप इसको देख लेजी साइड में इसकी प्रॉपर्टी से ब्रश की ताकि आप इसको समय समय रोटेट करके इसको यूश कर सकते हैं कि बीच का पार्ट तो सा डार्कर है इसलिए डार्कर यूश रहो और इसे में थोड़ा सा वेरियेशन देख करके लाइट डार्क लाइट डार्कर कॉंबनेशन करूँगा ताकि यह दिखने में थोड़ा सा अट्रिक्टिव लगे थोड़ा सा मैंने स्पिड अप कर दिया था नहीं तो काफी टाइम लग जाता इसको उसी ब्रश में साइस छोटी बड़ी डिफरेंट डिफरेंट टाइप कि कलर यूज करके में पुछ इस तरह से को पाइनल यह हुआ है इसी तरह से साइट का भी करनेंगे हम लोग और सारी डिजिटल पेंटिंग का यह प्रोसीस ही है इसी तरह से हम लोग कार्ण फिर्मर के लिए बैगरण ऐसे ही पेंट करते हैं किवल एक ब्रश मैं इसको यूज कर रहा हूँ जिस ब्रश को मैंने लासो टूल चे पहले बनाया है जैसे कि जो लोग जानते हैं सॉप्टर के बारे में उनको पता है कि ब्रश किस तर से बनाया जाता है इसी तर इसको रोटेट करके और इसको कदर वेरिशन के साथ इसको यूज किया है और फाइनली यह इस तर का यह ट्री बन करके तयार है अब कुछ लाइटर यूज को हूँगा लैटर पार्ट और इसको में इस तर से कहीं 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 ताकि यह तोड़ा सा अक्रिक्व लगें जिसको एक बात और बता तो जिसको जैसे दिसको प्रश एदी नहीं बनाते आता है तो आप मुझे से करनें चार से पास राइफ के ब्रस ब्रैश यूज करने वाला हूँ जैसे यह एक है और नेचे के सबस्तों कि त अलग लग लग टाइफ के ब्रशूज करोंगा तो कि जीने भी यह ब्रॉशें चाहिए हं यह से ली साथ झाल झाल तब यहाँ पर थोड़ा समय की जो ट्रंक है ना उपर की साड में तोच ग्रिनिश करूंगा वह इस्ति है कि उपर काफी ग्रिनरी हो गई तो उसका रेफ्लेक्शन हम इस ब्राउन कलर पर करेंगे तोच देप्थ भी लगे और तोच रेफ्लेक्ट भी लगे ग्रिन के ज़़ पर यहां पर प्रेंटूल से तोड़ा से पार्ट से लेक्ट करेंगे और तो इसको फोरसा उपर की साजेंटमे लाइटर और नीचा को डार्क अपर में चख़ने के सब्सक्राइब करें दाधर भी जाये तो फों नीचा का दनीकर्वास ब्राइस नोन उच्छड़ादा चीजरादादा लगा है वे बहां रचछबादा लगा है वे पार्फ पर भार्फ लगार बादादादा लगा है अब यहां पर फोड़ आसपाइद के ग्रीजरी दिखाने के लिए तो सब्सक्राइब पहले कर लेंगे अब वेती ही जैसे मैंने ट्री में पहले गलर किया था milk निखान में यहां कर लिया और लिए यह उन्सक्राइब मेरे अधर मों सब्सक्राइब है जाहे तो मिक्सर बेस्ट चैम में को तो चेम सब्सक्राइब मुंचर इस को अच्छका जाः था मिक्सर ब्स को कि अच्छा लगा दो से लिए이 की तो पर डारकर पेल कहीं और खिर जैती कि मैंने बदाए कि और भी मुझे ब्रॉश रीज़ करना इसमें डिफरेंट रिफ्रों टाइप से वह ब्रॉश भी क्रम लोग यहां ही उसकर लेंगे इस तरह से स्पीड अप करके और यह कुछ इस तैप से दिखेगा अब फिलार मेने वही प्रॉश रीज़ करो जो उपर इसकी है तो इसमें लियान रखना है कि डार्क लाइट कहां यूज़ करना है कैसे इसकरना है कर दो कर दो करना है कर दो कर दो है जैसे कि मैंने कहा यह थोड़ा सा अलग टाइप का ब्रश है फ्लावर्स टाइप में है और कुछ पत्तियों की ब्रश बनाए अलग-अलग तो यह सारे हम भी आप अभी यूज़ करेंगे एक एकर के इसका लाइटर और डारकर टो तो इससे क्या होता है कि हमारा थोड़ा सा टाइम से हो जाता है हमें जैसे ब्रश चाहिए पहले ब्रश हम लोग बना ले और उसको प्रॉपर तरीके से यूज़ करें तो थोड़ा सा हमारा प्रेंटिंग बहुत अच्छा लगता है तो यह कोई बहुत कॉम्प्लिकेट नहीं है ब्रश बनाना को दीजित है बस आपको बनाना कहते है और आपको सुचना है कर दो बनाना को बनाना को पर बनाना को बनाना को दोगता है क्रिसा जब तरह प्लाव ए तरह में फिल जो प्लाव लंग तरह के लिँट कि अलाव टापिप लावर यह रहा मिल सब्सक्राव कि इस तर से कुछाई बंच बना देंगे और इसी बंच को हम लोग कंटिन्यू आगे और इधर दोनों साइड में लगा देंगे यहां पर कुछी इस तो सीग बंच है तो इसकी बंच बनाती है थोड़ा सा बैलेंस के लिए छोड़ा सा ब्राइच बनाती है अब नीचे का चो कलर है न उसको थोड़ा सा स्वी पीछी कुछ इसा कलर डालेंगे कर देप्थ फिल हुजाए तो अच्छा है इसको इसको मुशन ब्लर करके इसको मिक्स अप करते हैं इस सारी चीजे अब कोशिश करो कि इसको अलग-अलग लेर बड़ करो तो बेटर होगा इसको अठा हधा करके इस इस टाड़ में दे और उस साड़ मोगा कुछ थोड़ा बंचेस करना पड़े का अच्छ फरा बंचेस करना पड़े का कि छेश तो मिक्तल्य कि प्रूष ग्रॉप अच्छेव डू़ास्टॉ कुछ थोड़ा सा नीचे वाला हिस्से को कलर वही का कलर लेकर कि ताकि ये थोड़ा सा डिस्टाल्स अच्छा लगी कि लोज़े थोड़ा सा आपको मेरा एक काम पसल है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं कुछ फैनल इसा देखेगा थैंक यू